C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का पहला सबक।
सबक नंबर एक, MITTI KA DIYA। शायर अल्ताफ़ हुसैन हाली। सफ़ा एक।
झुटपुटे के वक्त घर से एक MITTI KA DIYA एक बुढ़िया ने सरे राह लाके रोशन कर दिया, ताकि राहगीर और परदेसी कहीं ठोकर ना खाएं, राह से आसां गुजर जाए हर एक छोटा बड़ा। ये दिया बेहतर है उन झाड़ों से और फानूस से, रोशनी महलों के अंदर ही रही जिनकी सदा। गर निकल कर एक जरा महलों से बाहर देखिए, है अंधेरा घुप दरो दीवार पर छाया हुआ। सुर्ख रू आफाक में वो रहनुमा मीनार हैं, रोशनी से जिनकी मल्लाहों के बेड़े पार हैं।
सफ़ा दो। मानी याद कीजिए।
झुटपुटे के वक्त,
सूरज डूबने के वक्त, शाम के वक्त।
सरे राह,
रास्ते में।
राहगीर,
रास्ता चलने वाला, राही।
परदेसी,
मुसाफिर, दूसरी जगह का रहने वाला।
झाड़,
शीशे का बना हुआ एक किस्म का शमादान।
फानूस,
चिराग की हिफाजत करने वाला शीशा, चिमनी।
सदा,
हमेशा।
सुर्खरू,
कामयाब।
आफाक,
उफ़क़ की जमा, दुनिया, कायनात।
रहनुमा मीनार,
वो रोशन मीनार जो समंदरों में जहाज़ों और कश्तियों को रास्ता दिखाने में मदद करते हैं।
मल्लाह,
कश्ती चलाने वाला।
बेड़े,
जहाज़ों और कश्तियों का काफिला।
बेड़ा पार होना।
मंजिल पर पहुंचना, कामयाब होना। सफ़ा नंबर तीन। सोचिए और बताइए।
एक, बुढ़िया ने MITTI KA DIYA किस वक्त रोशन किया?
दो, रास्ते में MITTI KA DIYA रोशन करने का क्या मकसद था?
तीन, MITTI KA DIYA झाड़ और फानूस से बेहतर क्यों है?
चार, महलों के बाहर अंधेरा होने से शायर की क्या मुराद है?
पांच, रात में मल्लाहों को रास्ता दिखाने में कौन सी चीज मदद करती है?
छः, दूसरों की भलाई के लिए हम क्या-क्या काम कर सकते हैं?
इन लफ्जों के मुतज़ाद लिखिए।
आसान,
बेहतर,
रोशनी,
महल,
अंधेरा।
मिसरे मुकम्मल कीजिए।
एक, झुटपुटे के वक्त खाली जगह से एक MITTI KA DIYA।
दो, ताकि राहगीर और खाली जगह कहीं ठोकर ना खाएं।
तीन, राह से खाली जगह गुजर जाए हर एक छोटा बड़ा।
चार, रोशनी से जिनकी खाली जगह के बेड़े पार हैं।
इमला दुरुस्त कीजिए।
बुढ़िया,
आसान,
फानूस,
परदेसी,
महलों,
बेहतर।
सुर्ख।
सफ़ा नंबर चार। लिखिए।
एक, इस नज्म का मतलब अपने लफ्जों में लिखिए।
दो, आपने भलाई का कोई काम ज़रूर किया होगा, उसे अपने अल्फाज में लिखिए।
कॉलम अल्फ और कॉलम बे के मिसरों को मिलाकर सही शेर लिखिए।
अल्फ,
झुटपुटे के वक्त घर से एक MITTI KA DIYA।
बे, ताकि राहगीर और परदेसी कहीं ठोकर ना खाएं।
अल्फ, राह से आसां गुजर जाए हर एक छोटा बड़ा।
बे, एक बुढ़िया ने सरे राह लाके रोशन कर दिया।
अल्फ, रोशनी महलों के अंदर ही रही जिनकी सदा।
बे, ये दिया बेहतर है उन झाड़ों से और फानूस से।
गौर करने की बात।
आपने पढ़ा कि MITTI के मामूली दिए से राहगीरों को कितना फायदा हुआ। वो ठोकर खाने से बच गए और दिए की थोड़ी सी रोशनी में उन्होंने आसानी से रास्ता पार कर लिया। अब आप समझ गए होंगे कि लोगों की मदद करने और दूसरों को फायदा पहुंचाने के लिए बहुत ज्यादा कीमती चीज़ों और रुपए पैसे की ज़रूरत नहीं होती, बल्कि मदद करने के जज्बे और दर्दमंद दिल की ज़रूरत होती है। बड़ा आदमी वही है जो दूसरों के काम आए।
Apni Zaban भाग एक का पहला सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक दो आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.